हैं समर्थ को नहीं दोष गोसाई। एक तरफ गिरफ्तारी वारंट निकला हुआ है और दूसरी तरफ अचानक से क्रीमिया में क्यों उतर गए हैं पुतिन, जानेंगे पुतिन करना क्या चाह रहे हैं। तो वहीं दूसरी तरफ मुंबई बंदरगाह पे, मुंबई पोर्ट पे अचानक से क्यों पहुंचा चीन में बना महाविध्वंसक युद्धपोत और भारत सरकार ने इसकी अनुमति क्यों दे दी, जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। पुतिन तो आखिर पुतिन है, अपने मूव से सबको चौंका देते हैं। ऐसा ही कुछ किया है एक बार फिर पुतिन ने। हमने आपको बताया कि कल कैसे उस पायलट को सम्मानित कर दिया रूस ने जिसने अमेरिकी ड्रोन को गिरा दिया कथित तौर पर। हालांकि वीडियो की लड़ाई दोनों की चल ही रही है। सम्मानित करने का मतलब है कि रूस अमेरिका को चिढ़ा रहा है कि देखो तुम्हारे ड्रोन को मारकर गिरा दिया और जिसने गिराया उसको मैंने अवार्ड दे दिया। अब इतना कम था, इसलिए कम था क्योंकि ये ड्रोन वाली घटना के बाद इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने वारंट जारी किया था पुतिन के खिलाफ, यानी पुतिन को एक अंतर्राष्ट्रीय अपराधी घोषित करने की कोशिश हो रही है। अब ये कोशिश क्यों हो रही है? क्या पुतिन G20 में आ न सके इसलिए ये कोशिश हो रही है? क्योंकि रूस की तरफ से पुतिन के डायरी को साफ कर दिया गया है। कैलेंडर में डेट एकदम खाली रखे गए हैं कि अगर पुतिन चाहें तो भारत आ सकते हैं और भारत में G20 में शामिल हो सकते हैं। पुतिन के आने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं, ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ उन्हें भारत दोस्त के रूप में मिलेगा जो अब तक यूक्रेन मामले में रूस की कोई आलोचना नहीं कर रहा है। अब यहीं पर ये चाह रहे हैं कि कुछ तो बाधा हो, कुछ तो समस्या हो जो पुतिन यहाँ तक पहुँच न सके। ये बातें कही जा रही है कि ऐसा तो तभी होगा जब पुतिन को थाने में बंद करवा दो। वैसे मैप में जो ये इलाका देख रहे हो ना आप, ये है क्रीमिया, और क्रीमिया और रूस को जोड़ने वाला एक पुल है ये, जिसे क्रीमिया पुल कहा जाता है। इस पुल पर पिछली बार एक हमला कर दिया था यूक्रेन ने। हमला करने के बाद पुल क्षतिग्रस्त हुआ था और यूक्रेन इतना खुश हुआ था, ये यूक्रेन के कॉमेडियन राष्ट्रपति इतना खुश हो गया था, इसने एक पोस्टल स्टाम्प जारी कर दिया था जिसमें क्रीमिया पुल को उड़ते हुए दिखाया था, यानी एक तरीके से रूस को अपमानित करने का काम किया था। यूक्रेन की तरफ से जब इस तरीके की हरकत की गई थी तब अमेरिकी और यूरोपीय देशों ने कुछ नहीं कहा था, उन्होंने भी मजे लिए थे कि चलो भैया उड़ा दिया। हालांकि बहुत कम समय में रूस ने इस क्रीमिया पुल को ठीक कर लिया। ये क्रीमिया पुल बेहद महत्वपूर्ण था और महत्वपूर्ण था इसी वजह से राष्ट्रपति पुतिन इस क्रीमिया पुल के उद्घाटन में पहुंचे थे। बहुत कम समय में इसे रिपेयर करके इसके रेलवे लाइन को भी शुरू कर दिया गया। और अभी क्या होता है, अभी ये होता है कि यहीं से क्रीमिया से ही यूक्रेन के अंदर ज़्यादातर ऑपरेशन को अंजाम दिया जा रहा है। यही वजह है कि अमेरिकी ड्रोन भी इसी इलाके के आसपास घूम रहा था ताकि रूस की सारी इंफॉर्मेशन यूक्रेन को दे सके। उसे तो डुबो दिया रूस ने। अब कहते हैं ना, जले में नमक छिड़कना और आग में घी डालना, वो वाला काम कर रहे हैं पुतिन। हेलीकॉप्टर उठाया, मिलिट्री हेलीकॉप्टर, और उतर गए। कहाँ उतर गए तो आपको बता दें, ये उतर गए हैं क्रीमिया में। क्रीमिया में उतरने के बाद इन्होंने स्कूल में मुलाकात की, कुछ भाषण वासन दिया। और ये सब कुछ कब किया? ICC से गिरफ्तारी वारंट जारी होने के बाद किया। और इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है अमेरिका और यूक्रेन को सीधा संदेश देना। 2014 में हमने क्रीमिया को कब्जाया। पूरी दुनिया भले यूक्रेन का हिस्सा माने क्रीमिया को, लेकिन इसी जगह पे हम खड़े होकर तुम्हें चुनौती दे रहे हैं। माने पुतिन का कहने का अर्थ है कि हम बरसने वाले बादल हैं, गरजने वाले बादल नहीं हैं। देखो तुम्हारी जगह पे खड़े होकर दिखा रहे हैं कि क्रीमिया हमारे कब्जे में है और आगे भी हमारी आक्रामकता जारी रहेगी। खैर, ये तो पुतिन का अपना स्टाइल है। एक तरफ रूस ये सब कुछ कर रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने एक काम ऐसा किया है कि आपकी भौहें तन जाएगी। आपको लगेगा कि भारत ने ये सही किया या नहीं किया। हाल फिलहाल में कई बार हम्बनटोटा पोर्ट में China की जासूसी जहाज रुकी, ये बात तो हम सभी जानते हैं। श्रीलंका ने लाख कहा कि हम China का सपोर्ट नहीं करते हैं, हम भारत से बहुत खुश हैं, भारत हमें देता रहे और हम China से दोस्ती निभाते रहें। खैर, वो समय भी आएगा जब श्रीलंका China को छोड़ने के लिए मजबूर हो जाएगा। पर फिलहाल तो बात यह है कि China हम्बनटोटा पोर्ट पर कब्जा कर चुका है और इसके लिए बार बार यहाँ पर पहुँचती है चाइनीज जासूसी जहाज, जो यहाँ के आसपास के इलाकों का जायजा लेती है और जायजा लेने के बाद निकल जाती है। जब चाइनीज जहाज वहाँ पहुँचता है तो हम बहुत हाय तौबा मचाते हैं कि आप ऐसा क्यों कर रहे हो, ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन ये पहला ऐसा मौका था जब देखने को मिला कि भारत के मुंबई के पोर्ट में पहुंच गया चीन में बना हुआ एक युद्धपोत, जिसे China कहता है कि ये मेरा शक्तिशाली युद्धपोत है। युद्धपोत टाइप 056 क्लास का है। अब इस है क्या क्या तो जान लीजिए। टाइप 056 युद्धपोत 176 AK-176 gun 30, तो टाइप 056 युद्धपोत AK-176 gun 2, ऑटो कैनन, दो दो सेल वाले एंटीशिप मिसाइल, एक 8 सेल वाले सतह से हवा में मार करने वाले मिसाइल लॉन्चर, 2 ट्रिपल टॉर्पीडो ट्यूब से लैस है और इसमें एक हेलीपैड भी बना हुआ है, यानी हेलीकॉप्टर भी उतर सकता है। मीडियम लिफ्ट हेलीकॉप्टर को ऑपरेट किया जा सकता है इस 056 युद्धपोत से। अब ये भारत के मुंबई पोर्ट पर पहुंच गया। 13 से 16 मार्च तक ये मुंबई पोर्ट पर रहा और इस दौरान इसमें जो सवार लोग थे, जो अधिकारी थे, नौसेना के अधिकारी थे, उन्होंने भारतीय नौसेना के साथ मुलाकात की, बड़े अधिकारियों के साथ। यह युद्धपोत जो घातक सेंसर और हथियारों से लैस है, इसके बावजूद भारत सरकार ने मुंबई बंदरगाह पर आखिर इस युद्धपोत को रुकने की अनुमति क्यों दी? तो आपको बता दें, दरअसल ये सारा खेल दोस्ती का है। मामला है अल्जीरियाई नौसेना का। ये टाइप 056 अल्जीरियाई नौसेना का युद्धपोत है। 2020 में चीन से 056 युद्धपोत को खरीदने का समझौता हुआ था। अल्जीरिया और भारत के संबंध बहुत अच्छे हैं। भारत भी जब अपने युद्धपोत ले जाता है तो अल्जीरिया उसे अपने देश में, अपने बंदरगाहों में खड़ा होने देता है और न सिर्फ देता है बल्कि ईंधन, खाने पीने की चीज, इन सब चीज़ों के लिए दोनों ही देश एक दूसरे के पोर्ट का इस्तेमाल करते हैं। भूमध्य सागर में जो लोकेशन है कि अल्जीरिया का, वो बहुत महत्वपूर्ण है। यूरोप और अफ्रीका की सीमा पर बसा हुआ है और ये जिब्राल्टर जल संधि के पास है, जो एक प्रमुख समुद्री व्यापारिक मार्ग है। इसके साथ हमारे दोस्ताना रिश्ते बहुत अच्छे हैं। वैसे आपको क्या लगता है, भारत ने जो किया वो सही है या नहीं? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं।